resham ki dori 1974 की बॉलीवुड फिल्म है जिसमें धर्मेंद्र और सायरा बानो ने अभिनय किया है। अजीत और रज्जो अनाथ हो गए। अजीत, एक बड़ा भाई होने के नाते, अपनी छोटी बहन की देखभाल बड़े व्यक्तिगत त्याग के साथ करता है। जब वह अपनी बहन को यौन उत्पीड़न से बचाने की कोशिश करता है तो मौत हो जाती है। अजीत और उसकी छोटी बहन उन शक्तियों द्वारा अलग हो गए हैं जिन्हें न तो वह समझ सकता है और न ही वह समझ सकती है। रेशम की डोरी वह धागा है जो उन्हें वापस एक साथ लाता है। ये दौलत के अहंकार की तीन पीढ़ियों की कहानी है। यह अर्ध सामंती भारत में अत्यधिक धन, बेईमान प्रबंधकों, क्रोध, अहंकार की भी कहानी है। सामाजिक संदर्भ में ये बॉम्बे के लोअर परेल परेल में कपड़ा उद्योग की मृत्यु की कहानी है। ये श्रम के शोषण की कहानी है। श्रम गरीबी के कुछ दृश्य रूह कंपा देने वाले हैं। यह एक ऐसे व्यक्ति का दृष्टिकोण है जो कपड़ा उद्योग में विनाश की प्रक्रिया को उलट सकता है, भले ही बीमा के लिए कपड़ा मिल में आग लगा दी गई हो। यदि आप सामाजिक संदर्भ की तलाश में हैं तो ये देखने के लिए एक बेहतरीन फिल्म है। संवाद पूर्वानुमानित हैं, ज्यादातर स्टूडियो में शूट किए गए हैं। संपादन थोड़ा ढीला है, लेकिन कुल मिलाकर उस समय की सामान्य फिल्मों की तुलना में थोड़ी अलग ढंग से प्रबंधित फिल्म है। 1980 का दशक। बेहतरीन कहानी और कुछ शानदार अभिनय। अजीत सिंह के रूप में धर्मेंद्र, अनुपमा के रूप में सायरा बानो, रज्जो के रूप में कुमुद चुगानी, दिनेश के रूप में सुजीत कुमार, पुलिस इंस्पेक्टर रणबीर के रूप में रमेश देव, बांके बिहारी लाल के रूप में राजेंद्रनाथ मस्तान के रूप में राजन हक्सर मिल मालिक धर्मेंद्र के बॉस के रूप में सुरेश विशाल के रूप में सज्जन शीला के रूप में मीना ती अनुपमा के दादा के रूप में सपराव बड़े बाबू बने शिवराज जानकी दास बच्चे के अभिभावक के रूप में।